Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So students, Madhya Pradesh SET paper 1 preparation में आज हम कवर करेंगे unit नंबर 9 जिसका नाम है People Development and Environment. So इस unit को नेक्स्ट 60 मिनट्स में हम लोग कंप्लीट कवर करने वाले हैं। इसके जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट, रिपीटेड और Expected टॉपिक्स हैं या फिर जो टॉपिक्स हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन सभी टॉपिक्स को नेक्स्ट 60 मिनट्स के अंदर अंदर हम डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो आप सभी स्टूडेंट्स इस सेशन में एंड तक जरूर बने रहिएगा। एंड मैं आपको 100% श्योरिटी देती हूँ कि इसके अलावा आपको कहीं से भी कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। सो, इस सेशन को अच्छे से देखोगे। इसके बाद कल मैं आप लोगों के लिए इसी यूनिट्स के MCQ series लेकर आऊंगी, जिससे कि आप लोगों के सारे कॉन्सेप्ट साथ में बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे।
सेशन पर आगे जाने से पहले आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश सेट Paper 1 के स्मार्ट preparation के लिए फुल सिलेबस टेस्ट सीरीज हमने लॉन्च की है, जिसमें Paper 1 के टोटल 10 unit के 40 से भी ज्यादा टेस्ट हम आपको प्रोवाइड कराते हैं। सो, ये टेस्ट आपको इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। इसके साथ ही आपको शॉर्ट नोट्स भी मिलेंगे जो कि एग्जाम में आपको बहुत ही ज्यादा मदद करते हैं। ये 40 मॉक टेस्ट अगर आप लोग अटेम्प्ट कर लेते हो एग्जामिनेशन से पहले तो आप लोगों को बहुत ईजी हो जाएगा एग्जाम में अच्छा स्कोर करने में, एंड यही में से आपको एज it is questions देखने को मिल सकते हैं। इस टेस्ट सीरीज में मैं आपको 100% गारंटी ये भी देती हूँ कि इसके अलावा आपको एग्जाम में कुछ भी कहीं से भी और देखने को नहीं मिलेगा। एग्जाम का क्या पैटर्न है, क्या डिफिकल्टी लेवल है, उन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए ये टेस्ट सीरीज हमने लॉन्च की है, जिसको ज्वाइन करने के लिए आपको इन व्हाट्सएप नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करना है एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ ट्रिपल नाइन। इसके अलावा फ्री वीडियोस के लिए आप लोग Global Online ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पे जाकर आपको सर्च बार में लिखना है एमपी सेट। आपके सामने कंप्लीट कोर्स का ओवरव्यू आ जाएगा। आप इस पे जैसे ही क्लिक करते हो कंटेंट सेक्शन पर, आप यहाँ पर देख सकते हो unit wise folders आपके सामने है, जिसमें कि फ्री वीडियोस भी अवेलेबल है। आपको यहाँ पर मॉक टेस्ट मिल जाएंगे इंग्लिश में और हिंदी में। एंड इसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट्स unit wise और टॉपिक वाइज मेरे सेशंस की डिमांड कर रहे थे, तो उन सभी के लिए सेपरेट सेशंस भी मैं लेकर आई हूँ। तो आप आज ही इनको व्हाट्सएप नंबर्स पर कांटेक्ट करके ज्वाइन जरूर कर सकते हो। सो Paper 1 preparation के साथ पेपर 2 पर भी आपको ध्यान देना बहुत जरूरी है, जिसके preparation के लिए स्टडी मटेरियल हम लेकर आए हैं, जो कि एग्जाम के पैटर्न और डिफिकल्टी लेवल को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है। स्टडी मटेरियल में आपको पेपर 2 के full syllabus notes and MCQs हम देते हैं, जिसमें कि आपको previous year questions, most expected और Most Repeated questions की सीरीज मिल जाएगी एंड इसमें से आपको एज it is questions देखने को मिलेंगे। तो आप सभी स्टूडेंट्स स्क्रीन पर अपने सब्जेक्ट को चेक कीजिए एंड इन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए फ्लैट 20% ऑफ मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ, यानी कि सिर्फ 1280 रुपीज में आप स्टडी मटेरियल का बेनिफिट उठा सकते हो। एंड मैं आपको 100% श्योरिटी देती हूँ कि ये आपको इस शॉर्ट पीरियड में भी बहुत हेल्प करेंगे एग्जाम क्वालिफाई करने में। 17 गोल्स हमारे पास होते हैं। इन गोल्स को आप हिंदी में भी देख सकते हो, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हो, यहाँ पे गोल का नंबर लिखा हुआ है, जैसे यहाँ पे देख सकते हो गोल का नंबर लिखा है एंड आगे गोल का नाम लिखा हुआ है, ठीक है। तो क्या इनके उद्देश्य हैं, इसका एक आपको सीक्वेंस याद होना चाहिए। एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स यानी कि एसडीजी का बारहवां गोल कौन सा है, तो आपको पता होना चाहिए responsible consumption and production. Hindi में बोले तो संवहनीय उपभोग और उत्पादन इसका आंसर होना चाहिए, ठीक है। सो ऐसे आप लोगों को चीजें याद रखनी है। तो सबसे पहला गोल आ जाता है नो पॉवर्टी, यानी कि इसमें शून्य गरीबी। अब देखो ये सारे के सारे गोल्स एक दूसरे के साथ बिल्कुल जुड़े हुए हैं, उसको याद रखने का भी एक ट्रिक मैं बताती हूँ। सबसे पहले नो पॉवर्टी, अगर हमारी कंट्री से, इस वर्ल्ड से गरीबी हट जाएगी तो कोई भी पर्सन भूखा नहीं मरेगा। गरीबी हट गई तो जीरो हंगर, जीरो हंगर का मतलब शून्य भूखमरी। ओके, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि आपको इजीली याद हो जाए। देन वी हैव थर्ड, अब कोई भी अगर भूखा नहीं मर रहा है तो उनकी हेल्थ क्या रहेगी, अच्छी रहेगी, तो गुड हेल्थ एंड वेलबींग। उनकी हेल्थ अगर अच्छी रहेगी तभी तो वो अच्छे से पढ़ाई कर सकेंगे। उससे जुड़ा हुआ है क्वालिटी एजुकेशन। अगर क्वालिटी एजुकेशन हर इंसान को अच्छी पढ़ाई करने का मौका मिलेगा तो जेंडर इक्वालिटी होगी। जेंडर इक्वालिटी का मतलब मेल और फीमेल, महिला और पुरुष को समान अधिकार दिए जाएंगे। समान अधिकार देने के साथ साथ उन लोगों को क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन का भी ध्यान रखना होगा, यानी कि पीने के लिए साफ और स्वच्छ पानी का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर वो पानी साफ पी रहे हैं तो वो लोग जो सांस ले रहे हैं, ठीक है, क्लीन एनर्जी उन लोगों के लिए मिलनी चाहिए। Then we have decent work and economic growth. अब देखो अगर किसी की हेल्थ अच्छी है, महिला पुरुष को इक्वल के अधिकार दिए जा रहे हैं, सब लोग पढ़े लिखे हैं, तो उन सभी को एक अच्छा काम करने का मौका भी मिल सकता है, जॉब करने का या अपना कोई बिजनेस करने का मौका भी मिल सकता है, जिससे कि इकोनॉमिक ग्रोथ अच्छी हो सकती है, यानी कि आर्थिक वृद्धि हो सकती है हमारी कंट्री में या पूरे वर्ल्ड में। ओके, उसके बाद आ जाता है फिर इंडस्ट्री, इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। अब जैसे जैसे अच्छा काम लोग करेंगे तो उतनी इंडस्ट्रीज बढ़ती जाएंगी, उतने ज्यादा इनोवेशंस होते जाएंगे, यानी कि उतने ज्यादा नवाचार होते रहेंगे, बुनियादी सुविधाएं जो है मिलती जाएंगी। Okay, then we have reduced inequalities. Reduced inequalities का मतलब हो गया असमानताओं की कमी। हर एक चीज को इक्वल लेवल पर रखा जाएगा, सभी लोगों को यहाँ पे देखो इक्वल्स टू का साइन है, यानी कि सबको बराबर अधिकार दिए जाएंगे, महिला पुरुष बच्चे बूढ़े जो भी हैं सबको, कोई कास्टिज्म यहाँ पे नहीं होगा।
राइट। सो स्टूडेंट्स, इस तरह से देखो ये सारे गोल्स आपस में जुड़े हुए हैं। अगला गोल है, उस पे जाने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि यूजीसी नेट पेपर 2 preparation के लिए हमने एक कंप्लीट सिलेबस का स्टडी मटेरियल आपके लिए लाया है, जिसमें हम आपको full syllabus notes and most expected MCQs provide कराते हैं। सो पेपर 2 के 10 यूनिट्स इन नोट्स में आपको मिल जाएंगे। एंड एमसीक्यूज की अगर हम बात करें तो most expected and most repeated MCQs यहाँ पे अवेलेबल हैं, जो कि एज इट इज एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं। एंड ये एमसीक्यूज इंटरव्यू प्रोसेस को क्वालिफाई करने में भी आपको मदद करेंगे। इस स्टडी मटेरियल में मैं आपको 100% श्योरिटी देती हूँ कि इसके अलावा यूजीसी नेट के लिए आपको कहीं से भी कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। सो, आपके सामने जो भी सब्जेक्ट्स की लिस्ट है उसको देखिए एंड स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से इजीली आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हो। एंड इसके लिए आपको फीस पे करनी है सिर्फ और सिर्फ 1200 रुपीज, जिसको कि लाइफ टाइम यानी कि उम्र भर आप यूज कर सकते हो। इसका मतलब ये है कि ये स्टडी मटेरियल इस एग्जाम के बाद इंटरव्यू एंड और भी कोई टीचिंग से रिलेटेड कॉम्पिटेटिव एग्जाम है तो वो क्वालिफाई करने में भी आपको बहुत ज्यादा मदद करेगा। तो इसी के साथ अब बढ़ते हैं नेक्स्ट गोल की ओर, जो कि है गोल नंबर 11, जिसमें लिखा गया है सस्टेनेबल सिटीज एंड कम्युनिटीज, यानी कि संवहनीय शहर और समुदाय, एक अच्छी कम्युनिटी। अब देखो पढ़े लोग, पढ़े लिखे लोग होंगे, अच्छा कमाते लोग होंगे, फ्रेश एनर्जी होगी, अपनी हेल्थ का ध्यान रखते होंगे, तो जो सोसाइटी है, जो कम्युनिटी है लोगों की, वो भी अच्छी होगी। अच्छी बेहतरीन सिटीज में लोगों को रहने का मौका मिलेगा। Responsible consumption and production. Then we have climate action, climate पे भी इस पे फर्क पड़ेगा। लाइफ बिलो वाटर, पानी के नीचे, पानी के नीचे जो जीवन है, ठीक है, जलीय जीवों की सुरक्षा, उसको यहाँ पे मेजर फोकस रखा गया है कि पानी के अंदर जो जीव जंतु होते हैं उनका भी कैसे हम लाइफ सेव कर सकें। लाइफ ऑन लैंड यानी कि जमीन के ऊपर, जैसे पेड़ पौधे हैं, पशु पक्षी हैं, ह्यूमन के साथ साथ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में क्लाइमेट का, पानी के नीचे वाले जीव जंतुओं का, बाहर पेड़ पौधे, इन सब का ध्यान रखा जाएगा। Then we have peace, justice and strong institution, जिसको बोला जाता है शांति, न्याय और सशक्त संस्थाएं बनेगी यहाँ पे। एंड लास्ट गोल है पार्टनरशिप फॉर द गोल्स, ठीक है, यानी कि क्या है, लक्ष्य हेतु भागीदारी। सो, सबसे इंपॉर्टेंट गोल ये है कि इस इन सभी लक्ष्य को पूरा करने के लिए आप सभी की भागीदारी बहुत जरूरी है। इस भागीदारी को लेने के लिए भी एक सेपरेट गोल बनाया गया है। तो ये एक सीक्वेंस आपको पता होना चाहिए। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन इस वाली स्लाइड से पूछा जाएगा कि टेंथ नंबर का गोल कौन सा है, नाइन्थ नंबर का गोल कौन सा है, या फिर आपको पांच छह गोल दे दिए जाएंगे, आपको उनको एक सीक्वेंस में अरेंज करना होगा। Okay, so I hope students यहाँ से एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है, जो कि हर साल हर एक शिफ्ट में एनटीए जरूर पूछता ही है।
नेक्स्ट, इस टॉपिक का एंड इस पूरे सेशन का कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर है या नहीं वो चेक करने के लिए हम आपके लिए फ्री इवैल्यूएशन टेस्ट लेकर आए हैं। ये हर एक स्टूडेंट के लिए बिल्कुल फ्री है, बस आपको इसके लिए हमारा ऐप Global Online डाउनलोड करना होगा। बिल्कुल फ्री में इस ऐप को आप प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे आपको सर्च करना है UGC NET paper 1 crash course, then आपको कंटेंट सेक्शन पे जाना है। यूनिट वाइज पेपर 1 के सेपरेट फोल्डर्स मिल जाएंगे। जिस भी यूनिट का इवैल्यूएशन टेस्ट आप लेना चाहते हो उस यूनिट पे जाओगे एंड यहाँ पे आपको फोल्डर मिलेगा जो कि डेफिनेटली आपकी preparation को, आपकी रिविजन को और भी ज्यादा बूस्टअप करेगा। तो आज ही इसको आप लोग ट्राई कीजिएगा। इसी के साथ अब बढ़ते हैं अपने दूसरे टॉपिक की ओर जो कि है एमडीजी। एमडीजी का मतलब क्या होता है? एमडीजी का मतलब होता है मिलेनियम, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स। ठीक है, इसको आप इस तरह से लिख सकते हो, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स। ठीक है, सो सस्टेनेबल में 17 गोल्स थे, मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स में हमारे पास टोटल 8 गोल्स हैं। इसमें पहले गोल का नाम क्या है? Eradicate extreme poverty and hunger. तो देखो ये यहाँ पे डिफरेंस क्या है, पुराने वाले में पहला था पोवर्टी हटाना, दूसरा था हंगर हटाना। ठीक है, इसमें दोनों का कॉम्बिनेशन है, eradicate extreme poverty and hunger, दोनों को ही यहाँ पे कम करना है। Share of poor people reduced by 50% from 1990 to 2015। तो देखो 1990 से लेकर के 2015 तक 50% लोगों को जो है इस चीज से बचा लिया गया है। सेकेंड गोल है अचीव यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन, यानी कि प्राइमरी एजुकेशन जो बेसिक एजुकेशन है वो हर एक इंसान को जरूर मिलनी चाहिए। इसके लिए एबीसी नाम की स्कीम भी बनाई गई है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंदर भी इसके बारे में बात की गई है। तीसरा है promote gender equality and empower women, यानी कि मेल और फीमेल, महिला पुरुष को एक समान अधिकार दिए जाने चाहिए एंड महिलाओं को प्रोत्साहित इसके अंदर किया जाएगा कि वो अपना काम करें, जॉब करें और ये सब चीजों में आगे बढ़े। नेक्स्ट है रिड्यूस चाइल्ड मोर्टेलिटी, यानी कि 17,000 fewer children died early day each day than in 1990। तो देखो 1990 के कंपैरिजन में आज 17,000 कम बच्चे हर रोज मरते हैं, कम। ये बहुत ही अच्छा एक डेटा है। ठीक है, सो चाइल्ड मोर्टेलिटी इसमें आती है। Then we have improve maternal health, यानी कि मेटर्नल जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती हैं उनको अपनी केयर कैसी करनी चाहिए, उन लोगों की हेल्थ को इम्प्रूव करने के लिए जैसे आपको पता ही होगा गवर्नमेंट ने स्कीम्स लगाई है, उनको अच्छा सा अच्छे फूड प्रोवाइड करवाते हैं ताकि उनकी हेल्थ ठीक रहे। Then we have combat H I V AIDS, malaria and other diseases. Then we have, इसमें क्या है, ये बड़ी बड़ी बीमारियों को कंट्रोल किया गया है। Then we have ensure environmental sustainability. 2.3 billion people gained access to clean drinking water. So देखो लेटेस्ट डेटा 2020 के डेटा के हिसाब से 2.3 बिलियन लोग जो हैं वो अच्छा पानी अब पीने लगे हैं।
जिसकी वजह से उनकी हेल्थ अच्छी रहेगी और एनवायरनमेंट भी साफ रहेगा। उसके बाद आता है a global partnership for development. इसमें भी लास्ट गोल यही है कि हम सभी को इकट्ठा हो करके अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर साथ आने की बहुत ज्यादा जरूरत है एंड इन गोल्स की जानकारी होना, इन गोल्स के बारे में पता होना एंड उस पे काम करना भी बहुत जरूरी है। ठीक है, सो ये दोनों गोल्स हैं, इन दोनों गोल्स को यानी कि एसडीजी जो हमने पहले डिस्कस किया एंड ये है एमडीजी, इन दोनों गोल्स में आपको एग्जाम में कंबाइन करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दोनों गोल्स में कॉमन पॉइंट्स क्या-क्या हैं। तो ये भी कॉमन पॉइंट है, ये भी कॉमन पॉइंट है एंड ये भी कॉमन पॉइंट है। तो आप लोगों को इस तरह से भी क्वेश्चन आते हैं, तो दोनों ही गोल्स को आप लोग नोट कर लीजिए, फिर उनको रिलेट करके देखिए कि क्या-क्या डिफरेंस है और क्या-क्या सिमिलैरिटीज हैं। ओके, आई होप ये टॉपिक आपका क्लियर है। इसमें अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। इस पे अगर सेपरेट सेशन चाहते हो डिटेल में तो भी मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं जल्दी से जल्दी आपकी रिक्वेस्ट को पूरा करूंगी। Then we have most important topic जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, बेसिक है बट स्टूडेंट्स उसमें कंफ्यूज बहुत बार रहते हैं, तो वो है फोर स्फीयर्स ऑफ अर्थ। तो पृथ्वी के चार स्फीयर्स कौन-कौन से हैं? So these are closely connected to each other. ये जितने भी स्फीयर्स हैं वो आपस में कनेक्टेड हैं। पहला है बर्ड्स से रिलेटेड जिसको कि बायोस्फीयर बोला जाता है, दूसरा है एयर से रिलेटेड जिसको कि एटमॉस्फेयर बोला जाता है, तीसरा है वाटर से रिलेटेड जिसको कि हाइड्रोस्फीयर बोला जाता है, एंड चौथा है सॉइल से रिलेटेड जिसको कि लिथोस्फीयर एंड जियोस्फीयर बोला जाता है। तो ये चार नाम सबसे पहले तो आप लोगों को याद रख लेने हैं, ठीक है। इसमें आपको लोगों को अब मैं डिटेल में बताती हूँ कि किस तरह से, किस तरह से इन चीजों को आपने याद रखना है। तो सबसे पहले हम कहाँ से शुरू करेंगे? हम सबसे पहले शुरू करेंगे बर्ड्स वाले से, यानी कि बायोस्फीयर से। ओके, सो बायोस्फीयर में हमारे पास जो चीजें आती हैं, बायोस्फीयर के अंदर जो भी बर्ड्स और एनिमल्स ये सब आते हैं, उन सब की केयर करने के लिए हमें सबसे पहले किन का ध्यान रखना होगा? जैसे कि एनिमल्स कहाँ रहते हैं? एनिमल्स डेजर्ट में रहते हैं, ठीक है, ग्रास लैंड्स में रहते हैं, उनको बारिश से क्या फर्क पड़ेगा, उनको तेज धूप से क्या फर्क पड़ेगा, क्लाइमेट चेंज से इनको क्या फर्क पड़ेगा, उन सब चीजों के बारे में अगर हमें पता होगा तो बहुत इजीली हम लोग अपने बायोस्फीयर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। बायोस्फीयर के अंदर अगर हम ध्यान से देखें तो ये अर्थ का एक ऐसा पार्ट है जो कि सभी तरह के इकोसिस्टम्स को कंटेन करके रखता है। जैसे कि बायोस्फीयर के अंदर बर्ड्स भी आ जाते हैं, बर्ड्स भी हमारे पास कितने टाइप्स के होते हैं, है ना। इसमें एक टर्म और यूज होती है जिसका नाम दिया जाता है, जिसको नाम दिया गया है बायोमी।
ठीक है, बायोम क्या होता है? Large region with same plant life and climate. एक ऐसा रीजन है जिसमें सेम ही तरह के प्लांट होते हैं एंड क्लाइमेट भी वहां पे वैसा ही होता है। ओके, फिर आती है बात जैसे एनिमल्स को अलग-अलग सेक्शंस में जैसे डिवाइड किया जाता है, ये सब चीजें इसके अंदर आ जाती हैं। बायोस्फीयर को डायरेक्टली हम क्या बोल सकते हैं? बायोस्फीयर को लाइफ के नाम से भी जाना जाता है। Okay, it consist of all living organisms. Life is present 3 million below the ground and up to 30 million above the ground, and it is present in the top 200 oceans and seas. 200 से ज्यादा ओशन, समुद्र और झील और ये सब जो होता है वहां पे ये रहता है। ठीक है, उसके बाद दूसरा आ जाता है हमारे पास एयर। एयर से रिलेटेड है atmosphere. The atmosphere can be described as a layer of gases. Air मैंने बताया तो ये गैसेस इसमें होती हैं, तो जैसे कि हमारे इसमें आती है ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, ठीक है, इस तरह की जितनी भी गैसेस होती हैं वो सारी एटमॉस्फेयर के अंदर आती है। उसके बाद आ जाता है वाटर से रिलेटेड हाइड्रोस्फीयर। ठीक है, सो इसमें ओशन, रिवर, लेक्स, मॉइस्चर जो होता है, नमी जो होती है हमारे पर्यावरण में, वो भी हाइड्रोस्फीयर के अंदर ही आता है। ओशन में कितना परसेंटेज होता है? 97% होता है टोटल वाटर का ओशन में, एंड टोटल का फ्रेश वाटर होता है सिर्फ 3%। लास्ट है हमारे पास लिथोस्फीयर, जिसको कि जियोस्फीयर भी बोला जाता है। सो, इसमें सॉइल, इनऑर्गेनिक कंपोज्ड, मिनरल्स, ये सारी चीजें आ जाती हैं, राइट। सो आई होप यहाँ तक का कॉन्सेप्ट जो है आपका क्लियर हो गया, इसके लिए इतना ही काफी है। नेक्स्ट आ जाता है टॉपिक जिसका नाम है पॉल्यूशन एंड इट्स टाइप्स, यानी कि प्रदूषण और प्रदूषक क्या होते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं। तो पॉल्यूशन क्या है? Pollution is the introduction of harmful material into the environment, यानी कि हमारे पर्यावरण में जो हानिकारक पदार्थ होते हैं उस चीज को पॉल्यू, वो पॉल्यूशन को बढ़ाते हैं। These harmful materials are called pollutants. ठीक है, सो ये जो छोटे-छोटे कीटाणु होते हैं, जैसे कि अगर हम लोग कोरोना की बात करें, कोरोना दिखा किसी को नहीं, लेकिन उसके छोटे-छोटे आर्टिकल्स जो कि हवा में फैल फैल रहे थे, ये ऐसे हो रहा था, वो सब क्या था? वो पॉल्यूटेंट्स थे। Pollutants can be natural such as volcanic ash. They can also be created by human activities such as trash और runoff produced by factories. यानी कि अब देखो, जो भी फैक्ट्रीज होती हैं, ठीक है, फैक्ट्री से जो धुआं निकलता है वो कितना काला धुआं होता है, ये क्या है? ये प्रदूषण है। अब आप लोगों ने ये न्यूज सुनी होगी कि डीजल से चलने वाली गाड़ियां इस समय में 2022-23 में बिल्कुल बंद हो चुकी है, बैन हो चुकी है। खास करके दिल्ली, हरियाणा, इस तरह की बड़ी बड़ी सिटीज में, ठीक है, बड़े बड़े स्टेट्स में। तो ये क्यों हो गई है? क्योंकि डीजल कार्स बहुत ज्यादा काला धुआं छोड़ती थी, जिसकी वजह से प्रदूषण बहुत फैलता था। तो इस तरह से सरकार छोटे-छोटे इनिशिएटिव्स ले रही है जिससे कि प्रदूषण को कंट्रोल में किया जा सके। So pollutants damage the quality of air, water and land. So अगर प्रदूषक किसी पानी में चला जाए, हवा में चला जाए, तो वो उसकी क्वालिटी को, उसकी गुणवत्ता को कम कर देता है, उसमें नुकसान पहुंचाने लग जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास तीन टाइप आते हैं, ठीक है। तो basically we have three types here. First is air pollution, water pollution and land pollution. तो एयर पॉल्यूशन क्या होता है? हवा में अगर कोई मिलावट वाली चीज आ जाती है, जैसे कि कोरोना वायरस के समय पर मास्क लगाया जाता था ताकि जो कीटाणु है वो मास्क उस कपड़े के टुकड़े से रुक जाए एंड जो हम सांस ले रहे हैं वो थोड़े फिल्टर होके जाए, ठीक है। तो वो एयर पॉल्यूशन इसको हम बोल सकते हैं। धुआं है, धुएं में बहुत से लोगों की आईज में इरिटेशन होने लगती है। अब स्टूडेंट्स, ये अगर आप हमारे रेगुलर स्टूडेंट्स हो या आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए हैं तो आपको जरूर पता होगा कि जो धूल मिट्टी की वजह से आंखों में एलर्जी हो जाती है, आंखों में बहुत से लोगों को खुजली हो जाती है, वो कौन से एक केमिकल की वजह से होती है जो कि हवा में पाया जाता है। ये मैं डिस्कस किया हुआ है आपके साथ, इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताइए, अगर नहीं आता है तो भी मुझे कमेंट कीजिए, मैं वो वाली वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी, ठीक है। सो, वैसे ही जैसे हम यहाँ पे अब बात कर रहे थे एयर पॉल्यूशन की, ठीक है। सो एयर पॉल्यूशन की अगर बात करें तो इसमें देखो nitrogen, oxygen, water, carbon dioxide, ये सारी चीजें आ जाती हैं। एंड एयर पॉल्यूशन के बेसिकली हमारे पास कितने टाइप्स होते हैं? बेसिकली सात टाइप्स होते हैं जो कि एयर पॉल्यूशन में जिनका मेजर रोल हो सकता है, ठीक है। पहला कौन सा है? एस पी एम के नाम से इसको जाना जाता है, यानी कि सस्पेंडेड को बोला जाता है सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर, ठीक है। फिर दूसरा आ जाता है ऑक्साइड्स ऑफ कार्बन, यानी कि कार्बन के जो ऑक्साइड्स होते हैं। अब स्टूडेंट्स ये जो नाम मैं बता रही हूँ इनको नोट कर लीजिए, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि आपके सामने सात ऑप्शंस दिए होंगे एंड आपको बताना होगा कि इसमें से एयर पॉल्यूशन में कौन-कौन पॉल्यूटेंट्स होते हैं, ठीक है। तीसरा आ जाता है मीथेन। मीथेन को हम लोग और क्या बोल सकते हैं, इसको हाइड्रोकार्बन भी बोल सकते हैं, यहाँ पे आर आएगा, ठीक है, हाइड्रोकार्बन। चौथे नंबर पे आ जाता है एसओ, ठीक है, एसओएक्स, जिसको कि सल्फर ऑक्साइड्स बोलते हैं।
फिफ्थ नंबर पे आ जाएगा हमारे पास नाइट्रोजन ऑक्साइड्स एंड सिक्स्थ नंबर पर आ जाएगा सीएफसीज, क्लोरोफ्लोरोकार्बन एंड सातवें नंबर पे आ जाएगा लेड। इसको आप ऐसे लिख सकते हो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, सीएफसी। तो ये सात नाम हैं जो कि एयर पॉल्यूशन में होते हैं। तो ये सात नाम भी कौन से हैं? ये है प्राइमरी, प्राथमिक जो होते हैं, जो होते ही हैं हमेशा। सेकेंडरी पॉल्यूटेंट अगर हम एयर पॉल्यूशन के अंदर बात करें, ये प्रीवियस ईयर का ही टॉपिक है तो इसको अच्छे से नोट कीजिएगा। सेकेंडरी में इसमें आता है सल्फर ट्राइऑक्साइड, ठीक है, उसके बाद आ जाता है स्मॉग फॉर्मेशन, स्मॉग फॉर्मेशन, ठीक है। सो ये कुछ नाम हैं जो कि आप लोगों को जरूर नोट करके रखने हैं। एयर पॉल्यूशन में जैसे कि अगर हम लोग ओजोन की बात करें जो कि ग्राउंड लेवल पर होता है, उसमें कौन से केमिकल्स आते हैं, क्या आता है, इतना डिटेल में मत जाइए अगर आप पहली बार पढ़ रहे हो तो, ठीक है। नेक्स्ट फिर आता है हमारे पास टॉपिक जिसमें कि हम बात करने वाले हैं। अब देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे ना कुछ और ऑप्शंस भी होते हैं, इंडोर एयर पॉल्यूशन होते हैं, जैसे कि जो कि घर के अंदर ही रहते हैं, बाहर हवा में सबके साथ नहीं फैलते। आउटडोर एयर पॉल्यूशन होते हैं जो कि इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। दूसरा अब हम बात करते हैं वाटर पॉल्यूशन की। सो वाटर पॉल्यूशन में कौन-कौन सी चीजें आ जाती हैं, ठीक है। So water pollution, water is an important source, we all know water is a basic of life and it makes it makes up to 60 to 90% of total weight of any functioning living cell. And अगर हम लोग वाटर पॉल्यूशन की बात करें तो सबसे पहले, सबसे पहले इसमें आ जाता है इंडस्ट्रियल, इसमें आ जाता है इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर। जो बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज होती हैं, कारखाने होते हैं, उनका जो गंदा पानी होता है, जो काम होने के बाद वो छोड़ते हैं बाहर, वो नदियों नालों में उस पानी को छोड़ देते हैं, जिससे कि वाटर पॉल्यूशन हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है हॉट वाटर। इंडस्ट्रीज में जो थर्मल पावर प्लांट्स होते हैं वो अंदर से गर्म पानी यूज करते हैं एंड उसको एनवायरनमेंट में ऐसे ही छोड़ देते हैं, ठीक है, ये भी एक कारण हो सकता है। तीसरा कारण हो सकता है म्यूनिसिपल, म्यूनिसिपल वेस्ट वाटर। जो घरों का पानी, शहरों में इतने लोग रहते हैं, वहां का पानी जो वेस्ट बाहर नालियों में घूमता है। Then we have surface run off. Okay, so agriculture वगैरह में जो पानी यूज होता है वो इस तरह से घूमता रहता है, वो सारी चीजें आ जाती हैं सरफेस रन ऑफ के अंदर। ओके, तो आई होप स्टूडेंट्स यहाँ तक आप लोग अच्छे से समझ गए हो कि कौन सा पॉल्यूशन किस तरह से होता है।
Next we have land pollution. तो लैंड पॉल्यूशन क्या होता है? जैसे जमीन पर अगर किसी भी तरह का पॉल्यूशन हो रहा है that is called land pollution and sometimes air pollution is visible. ये पॉइंट इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो कई जगह धुआं इतना ज्यादा हो जाता है। दिल्ली की अगर बात करें, सबसे ज्यादा पॉल्यूशन वाली सिटी, उसको अभी लिस्ट में काउंट कर दिया गया है। इवन पूरे वर्ल्ड में भी वो टॉप लिस्ट में आती है पॉल्यूटेड सिटी में। सो, कई बार पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन इतना विजिबल हो जाता है, वो पॉल्यूशन के पार्टिकल्स उसमें इतने ज्यादा हो जाते हैं कि वो काला सा धुआं हमें दिखने लग जाता है। ठीक है, उसका एग्जाम्पल भी दिया है, बड़े ट्रक से या फिर फैक्ट्री से जो धुआं निकलता है वो सब उसमें आते हैं। और maximum times air pollution invisible. And conventions की, जो कि हमारी एनवायरनमेंट को, हमारे पर्यावरण को साफ सुथरा रखने के लिए बनाए गए हैं। ठीक है, सो सबसे पहले आता है पेरिस एग्रीमेंट, जिसको कि कॉप 21 के नाम से भी जाना जाता है। Then we have Montreal Protocol, then we have Kyoto Protocol, Rio Summit, International Solar Alliance, जिसको कि ISA के नाम से जाना जाता है। ये वाली स्लाइड में जो मैं 5 एग्रीमेंट्स और कन्वेंशन आपके साथ डिस्कस करूंगी, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जैसे sustainable development goals, millennium development goals और ये 5 टॉपिक। कोई भी शिफ्ट ऐसी नहीं होती जिसमें ये टॉपिक एनटीए नहीं पूछता, हर बार ये पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, हम बात करते हैं पेरिस एग्रीमेंट की। Alright, so Paris agreement was adopted by 196 countries. देखो पेरिस एग्रीमेंट में 196 कंट्रीज हैं, ये पहला क्वेश्चन आप लोगों का बन गया। ठीक है, at the UNFCCC conference of the parties COP21 in Paris on 12 December 2015 and entered into force on 4th November 2016. अब देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप लोगों को जो मैंने बताया UNFCCC, ये बहुत इंपॉर्टेंट इसका रोल है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है United Nations Framework Convention on Climate Change. इसको नोट कर लीजिए, United Nations Framework Convention on Climate Change. So climate change के लिए उन्होंने कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कि कॉप नाम का एक जो है स्कीम शुरू की है, जिसके अंदर क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है, जिसकी वजह से पूरे वातावरण में, पूरे पर्यावरण में बहुत उथल-पुथल हो रही है, उस चीज को कैसे कंट्रोल किया जाए, इसके लिए ये बनाया गया है। एंड इसमें टोटल 196 कंट्रीज की भागीदारी है। पेरिस एग्रीमेंट जो है वो उसको कॉप 21 बोला जाता है। बस ये छोटी-छोटी चीजें आपने याद रखनी है, ठीक है।
इसको साथ में पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट के नाम से भी जाना जाता है या फिर सिंपल कॉप 21 के नाम से भी जाना जाता है। ये क्या है? ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी है and named for the city of Paris France in which it was adopted in 2015। ठीक है, इसको पेरिस में हुआ था ये वाला कॉप, इसीलिए इसका नाम पेरिस एग्रीमेंट रखा गया है। तो इसका मेजर एम क्या है, मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका मेजर ऑब्जेक्टिव है to reduce the emission of gases, to reduce the emission of gases that contribute to global warming. यानी कि उन गैसेस को कंट्रोल करना इसका मेन उद्देश्य है जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। अब आपने सुना होगा पर्यावरण में जो भी चीजें हो रही हैं, जैसे कि गर्मी के समय में बहुत ज्यादा गर्मी होती है, ठंड के समय में बर्फ नहीं पड़ती है जहां पे बहुत ज्यादा रहती थी, तो ये है ग्लोबल वार्मिंग का कारण। ठीक है, सो ऐसी गैसेस को कम कर देंगे, चाहे वो किसी गाड़ी से आ रही है, चाहे किसी इंडस्ट्री से आ रही है, कहीं से भी आ रही है, उनको कम कर देना ही इसका मेन ऑब्जेक्टिव था। The Paris Agreement set out to improve upon and replace the Kyoto Protocol. So Paris Agreement से पहले क्या बना था? इससे पहले क्योटो प्रोटोकॉल बना था, तो उसमें जो कमियां रह गई थी, उसमें जो चीजें मिस हो गई थी, उन सबको कवर अप करने के लिए पेरिस एग्रीमेंट बनाया गया था। ठीक है, लेकिन क्योटो प्रोटोकॉल क्या है, सॉरी पेरिस एग्रीमेंट क्या है? अब एक इंटरनेशनल ट्रीटी है जो कि मेजरली ग्रीन हाउस गैसेस को रिलीज करने वाले कर्व्स पे कंट्रोल करती है। It entered into force on fourth November 2016। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें आपको याद रख लेनी है। ठीक है, इसके बाद फिर नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है हमारे पास Montreal protocol. So Montreal protocol on substances that deplete the ozone layer. ये क्या करता है? ओजोन लेयर डिप्लीशन से रिलेटेड काम करता है। काम करता को भी हम ऐसे बोल सकते हैं कि डायरेक्टली अगर हम बात करें ओजोन लेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो उसको हैंडल करने के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बनाया गया है। आप लोगों को एक और चीज मैं बता देती हूँ कि 2022 की 2022 में जो एग्जाम हुआ था यूजीसी नेट का, उसमें बहुत से शिफ्ट्स में मैच द फॉलोइंग के क्वेश्चंस आए थे। For example Paris agreement, Montreal protocol, Rio summit, ठीक है, इस तरह से। एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए थे क्लाइमेट चेंज, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया था ग्रीन हाउस गैसेस, इस तरह से, ठीक है। सो, जैसे यहाँ पे दिया था ग्लोबल वार्मिंग, तो आपको मैच करना था कि कौन सा प्रोटोकॉल किस चीज के लिए बेसिकली डिजाइन किया गया है। सो ग्रीन हाउस गैसेस।
और जो दूसरी गैसेस की एमिशन को रिड्यूस करके ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करना, ये पेरिस एग्रीमेंट में था। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन लेयर के साथ काम करता है, ठीक है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1987 में 1987 में इसको फाइनलाइज कर दिया गया था। ये क्या है? ये एक ग्लोबल एग्रीमेंट है that is used to protect ozone layer by phasing out the production and consumption of ozone depleting substances, यानी कि जिसकी वजह से ओजोन लेयर में डिप्लीशन हो रही है उन सब चीजों को कंट्रोल कैसे करेंगे, उस सारी चीजों की प्लानिंग और उसकी इंप्लीमेंटेशन मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के अंदर काउंट की गई है। अब जैसे कि हमने डिफरेंट स्फीयर्स की बात की तो उसमें जो स्ट्रेटोस्फीयर होता है, stratospheric ozone layer filters out harmful UV rays. तो यूवी रेज को फिल्टर करके यहाँ पे वो किया जाता है, जैसे कि which is associated with an increased prevalence of skin cancer and corrects reduced agricultural productivity and disruption of marine ecosystem. तो अगर सिंपल सी लैंग्वेज में हम बोले तो स्किन कैंसर और जो एग्रीकल्चर में प्रोडक्टिविटी कम हो रही है कि किसान लोग मेहनत इतनी कर रहे हैं लेकिन उतनी फसल नहीं हो पा रही है, सारी चीजें ओजोन लेयर डिप्लीशन की वजह से बताई जा रही है एंड इसी के लिए ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बनाया गया था। इसमें एक और इम्पोर्टेंट डेट ये है कि 15 अक्टूबर 2016 को पार्टीज ऑफ मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ने किगाली अमेंडमेंट को जो है अडॉप्ट कर लिया था, right. Then we have third type, that is Kyoto Protocol. So Kyoto Protocol is also very important. So Kyoto Protocol में क्या होता है? It was an international treaty which extended the 1992 United Nations Framework Convention on Climate Change, यानी कि UNFCCC, जिसकी हमने पहले बात की थी, that commits state parties to reduce greenhouse gases emission based on the scientific consensus that global warming is occurring and that human-made CO2 emissions are driving it. तो इसको सिंपल से लैंग्वेज में पहले हम देखते हैं द क्योटो प्रोटोकॉल, इसको 1997 में काम पर लाया गया था। कब लाया गया था? थर्ड कॉप जब हुआ था, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जब थर्ड हुई थी तब बनाया गया था, तब इसको इम्प्लीमेंट किया गया था। एंड कॉप थर्ड कहाँ पर हुआ था? ये हुआ था आपका जापान में। तो इस तरह से आपको याद रखना है, स्पेशली कॉप 21 से लेकर के कॉप 27 तक आपको पता होना चाहिए ये कौन सी कंट्री में हुआ था एंड इसके मेजर ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, ये आपको पढ़कर जाना है, ठीक है। The main goal was to fight global warming by reducing greenhouse gases concentration in the atmosphere to a level that would prevent dangerous anthropogenic interference with the climate system.
तो क्लाइमेट सिस्टम में जो भी फर्क पड़ रहा है, ग्लोबल वार्मिंग जो भी हो रही है, वो सारी चीजों को कंट्रोल करने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल का एक हाथ है। Kyoto Protocol came into force in February 2005 and the USA never ratified the Kyoto Protocol. So इसको एक बार बना दिया, उसके बाद इसको रेटिफाई नहीं किया गया था। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म्स थे, जिसमें कि सबसे पहला मैकेनिज्म आता है सीडीएम यानी कि क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म, दूसरा आता है एमिशन ट्रेडिंग मैकेनिज्म एंड तीसरा आता है जॉइंट इंप्लीमेंटेशन, राइट। सो ये कुछ बेसिक चीजें थी। आई होप ये आप लोगों को बिल्कुल क्लियर है। इसमें आपके लिए इतना ही काफी है क्योंकि स्टूडेंट्स मैंने आप लोगों को बताया है कि ये हमारा सुपर फास्ट रिवीजन सेशन है, इसीलिए अगर आपको इसमें डिटेल में सेशंस चाहिए यही वाले तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं एक एक आर्टिकल पे, एक एक सबमिट और कन्वेंशन पे सेपरेट वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आऊंगी। ओके, सो अगला आता है रियो समिट। रियो समिट जो है वो न, इसको रियो अर्थ समिट 1992, एजेंडा 21 या फिर रियो डिक्लेरेशन के नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम में कभी एजेंडा 21 आ जाए तो कंफ्यूज नहीं होना, वो रियो समिट ही होगा, राइट। सिंपल इसको रियो अर्थ समिट या अर्थ समिट के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही इसका एक और नाम है फॉरेस्ट प्रिंसिपल्स भी इसके अंदर आते हैं, ठीक है। The first document called the Rio declaration. देखो अब इसमें मैं एक चीज बताती हूँ, this summit led to the development of some documents. इसमें कुछ डॉक्यूमेंट्स बनाए गए थे जिसमें कि पहला आ गया Rio declaration on environment and development, second आ गया था एजेंडा 21, इसीलिए इसको एजेंडा 21 बोला जाता है। थर्ड था फॉरेस्ट प्रिंसिपल्स, इस तरह से। ओके, सो अब देखो यहाँ पे अगर हम फर्स्ट डॉक्यूमेंट की बात करें जो कि है रियो डिक्लेरेशन, इस, इसमें हम ये बोल सकते हैं कि इसमें टोटल 27 प्रिंसिपल्स हैं that were supposed to guide countries in future sustainable development goals. Future में जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स बढ़ेंगे या उन पे कुछ काम करना होगा, उन सब से रिलेटेड 27 प्रिंसिपल्स बनाए गए हैं जो कि रियो समिट के अंदर रखे गए हैं। ओके, दूसरा है agenda 21, it is an action plan. ये क्या है? ये एक एक्शन प्लान है concerning sustainable development goals, but it is non binding. तो ये भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को ही रखने के लिए है। Next we have forest principles. It is formally called non legally, non legally binding authoritative statement.
ठीक है, सो इसको इस नाम से भी जाना जाता है। तो रियो समिट, आई होप यहाँ तक का कॉन्सेप्ट आप लोगों का क्लियर है। इतने में अगर कोई डाउट है स्टूडेंट्स तो आप लोग देख लीजिए, मुझे पूछ लीजिए। सो क्लाइमेट चेंज जो है आप लोगों को ये तो पता ही होगा कि क्लाइमेट चेंज एक नेचुरल प्रोसेस है, लेकिन क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा क्लाइमेट चेंज होता है तो वो कहीं ना कहीं हार्मफुल होता है, तो इसीलिए इस तरह के समिट बनाए गए थे एंड सबका फोकस क्लाइमेट चेंज पर ही था। The Rio summit was the largest gathering of world leaders with 117 head states and representatives. ठीक है, एंड इसमें टोटल 178 नेशंस पार्ट टेकिंग थे। तो ये सबसे बड़ा क्या है, गैदरिंग है वर्ल्ड लीडर्स का, Rio summit. Next we have International Solar Alliance, that is ISA. तो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव आईएसए का क्या था? To work for efficient consumption of solar energy to reduce dependency on fossil fuels. कैसे हम सोलर एनर्जी का ज्यादा से ज्यादा उपयोग कर सकें एंड जो आर्टिफिशियल एनर्जीज होती हैं उसको कम किया जा सके ताकि हम अपने एनवायरनमेंट की रक्षा कर सकें। Okay, So the International Solar Alliance is an action-oriented, member-driven, collaborative platform for increased development of solar energy technology. जब आपने देखा होगा पिछले कुछ सालों से solar light, solar mobile chargers, solar TV, बहुत सारी चीजें हैं जो सोलर आ रही हैं, वो इसी ऑब्जेक्टिव के अंदर है कि हम नेचुरल एनर्जी को यूज करके चीजें बनाएं, ना कि आर्टिफिशियल एनर्जी को यूज करें। एंड इसको बनाया किसने था? It was established by Prime Minister Narendra Modi and President of France on thirtieth November 2015। 30 नवंबर 2015 को इसको बनाया गया था, ठीक है। And ISA's objective is to scale up solar energy and reduce the cost of solar power generation through aggregation of demand of solar finance, technology, etcetera. Next आ जाता है ग्लोबल वार्मिंग। इतनी देर से हम लोग इसी के बारे में बात कर रहे हैं, तो अभी तक तो आई होप स्टूडेंट्स आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि ग्लोबल वार्मिंग एग्जैक्टली होता क्या है, ठीक है। So global warming occurs when carbon dioxide and other air pollutants collect in the atmosphere. Atmosphere मतलब एयर में जब ये मिल जाते हैं, and absorb sunlight and solar radiation that have bounced off the earth surface. ठीक है, तो क्या होता है जब कार्बन डाइऑक्साइड और अदर पॉल्यूटेंट्स, प्रदूषक जो होते हैं वो वातावरण में एयर के साथ और सनलाइट के साथ अगर मिक्स हो जाते हैं और इसमें सोलर रेडिएशंस भी ऐड हो जाती हैं एंड वो अर्थ का यानी कि पृथ्वी की जो सतह है उससे बाउंस ऑफ हो जाती है, उससे टकराने लग जाती हैं, तो वो ग्लोबल वार्मिंग हो सकती है। Normally this radiation would escape into space, but these pollutants which can last for years to centuries in the atmosphere trap the heat and cause the planet to get hotter. तो देखो यही रीजन है कि वो सारी चीजें जो है, ये सारे पॉल्यूटेंट्स मिक्स होकर बहुत सालों तक, बहुत शताब्दियों तक जो है स्पेस में रह सकते हैं, अंतरिक्ष में रह सकते हैं, एंड जिसकी वजह से वहां पे बहुत ज्यादा हीट जनरेट होती है। जो हमारे प्लैनेट है, पृथ्वी ही नहीं बाकी के जो प्लैनेट्स हैं वो भी इसकी वजह से उसमें बहुत ज्यादा गर्मी बढ़ने लग जाती है, ये उसको बहुत ज्यादा गर्म कर देते हैं। ठीक है, सो ग्लोबल वार्मिंग क्या है, ये डे बाय डे चीजें इंक्रीज होती रही है, होती जा रही है, इसीलिए इनको कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं जो कि हमने अभी डिस्कस किए। नेक्स्ट आ जाता है फिर हमारे पास कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, जिसको कि सीओपी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, so COP means conference of parties. A key task for COP is to review the national communications and emission inventories submitted by the parties. So इसमें देखो एग्जैक्टली होता क्या है सीओपी। सो आर्टिकल 7.2, आप लोगों ने बहुत सारी अमेंडमेंट्स आर्टिकल्स के बारे में सुना होगा, ज्यादा नहीं पता बट सुना तो होगा। सो आर्टिकल 7.2 जो है हमारे कन्वेंशन का, उसमें सीओपी को डिफाइन किया गया है। सीओपी को इसमें क्या डिफाइन किया गया है कि ये एक सुप्रीम बॉडी है, ये एक सुप्रीम बॉडी है किसकी, कन्वेंशन की, as it is its highest decision making authority. So UNFCCC के बारे में जो हम बात कर रहे हैं उसी के अंदर ये सीओपी आता है एंड ये उसकी क्या है, हाईएस्ट अथॉरिटी है जो कि डिसीजन मेकिंग की पावर रखती है। The climate change processes revolves around the annual session of COP. तो इसके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखें तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में बहुत सारी कंट्रीज हैं एंड वो सारी कंट्रीज साल में एक बार कहीं पे मिलती है एंड क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड एक एजेंडा अपना बनाती है, एक गोल अपना बनाती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि उन्होंने ये रख लिया होगा कि 2023 तक, 2023 अभी चल रहा है, उन्होंने ये रखा होगा कि 2025 तक हम लोग जितना भी कार्स, गाड़ियां, इन सब से जितना भी पॉल्यूशन निकल रहा है उसको कंट्रोल करेंगे। तो इसमें मेंबर कंट्रीज बहुत सारी होती हैं, हंड्रेड टू हंड्रेड कंट्रीज इसमें इन्वॉल्व होती हैं। वो सारी कंट्री के मेंबर्स जो बने होते हैं वो इस मीटिंग में मिलते हैं एंड सबकी सहमति के साथ एक एजेंडा फाइनल किया जाता है, एक टारगेट बनाया जाता है दो से तीन सालों का एंड उस टारगेट को पूरा करने के लिए फिर सभी सरकारें अपनी अपनी कंट्रीज में क्या करती हैं, रूल्स एंड रेगुलेशन बना देती है।
A key task for COP is to review national communication and emission in inventory submitted by parties. The expansion of greenhouse gases emission reduction target. जैसे कि greenhouse gases की emission को use को कैसे कम करना है, एक टारगेट ये था। Financing the energy transition of the poorest countries, ठीक है। उसके बाद reduction of methane emission, methane का यूज भी कैसे कम करना है ताकि हम एनवायरनमेंट को बचा सकें, क्लाइमेट को बचा सकें। Organisation of carbon market, carbon market जो है उसको ऑर्गेनाइज करना, उसकी वर्किंग डिटेल्स जानना एंड उन चीजों को कंट्रोल करना, ये सारी चीजें इसके अंदर आती हैं। लेकिन ये तो इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन थी। अब मैं आप लोगों को बता दूं कि कॉप से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। अभी तक देखो, जैसे कि अगर हम लोग पहले से बात करें तो U N F C C C इनका जो कॉप वन था, मैं इसको आप लोगों को एक अलग से पेज में डिजाइन करके अच्छे से बताती हूँ, ठीक है। सो, सबसे पहले अगर हम लोग कॉप वन की बात करें तो कॉप वन कहाँ कब हुआ था? ये हुआ था 1995 में। वहां से देखो ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज वाला कॉन्सेप्ट शुरू हो गया है, ठीक है। तो अभी ये सिर्फ बना था एंड ये कहाँ हुआ था? जर्मनी में हुआ था। इसमें इन्होंने ज्यादा कुछ फाइनल डिसीजन नहीं लिए थे, सिर्फ कॉप बना करके छोटे मोटे टारगेट्स थे जो उन्होंने अचीव कर लिए थे। उसके बाद उसके बाद फिर आ गया सेकंड कॉप टू। कॉप टू कब हुआ था? ये हुआ था 1997 में। अभी हम लोगों ने डिस्कस किया कि 1997 में कॉप में कौन सा प्रोटोकॉल बनाया गया था? ये बनाया गया था आपका क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो क्योटो क्या है? जापान में एक जगह का नाम है क्योटो, उसी के नाम पे ये क्योटो प्रोटोकॉल बनाया गया था, ठीक है। उसके बाद मैं फेमस प्रोटोकॉल्स की ही बात कर रही हूँ जो कि एक बहुत लेवल पर काम कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें कॉप एट की, कॉप एट कहाँ पे हुआ था, कब हुआ था? 2002 में ये हुआ था न्यू दिल्ली में। कॉप 2002 में न्यू दिल्ली में हुआ था, जिसका नाम क्या रखा गया है? इसको बोला जाता है दिल्ली डिक्लेरेशन। इंपॉर्टेंट नहीं है बट क्योंकि अपनी कंट्री का है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। इसमें फोकस किस पे हुआ था? जो पुअरेस्ट कंट्रीज हैं उनको हम क्या करेंगे, उनकी जरूरत के अकॉर्डिंग टेक्नोलॉजी और ये सब चीजें देंगे पुअरेस्ट कंट्रीज को, ताकि वो भी क्लाइमेट चेंज और इन चीजों पर फोकस रख सके, ठीक है। उसके बाद फिर आ जाता है हमारे पास नेक्स्ट जो कि है कॉप इलेवन।
कॉप 11 कब बना था? 2005 में बना था। 2005 में मैंने आपको क्या बताया, ये बना था मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। इसका नाम मॉन्ट्रियल क्यों रखा गया है? क्योंकि ये कनाडा में एक जगह का नाम है मॉन्ट्रियल, जिसके जहां पे ये हुआ था। First session of the Conference of Parties serving as meeting of parties to the Kyoto Protocol. So Montreal Protocol यानी कि 2005 वाला जो प्रोटोकॉल था, ये सीओपी की मीटिंग नंबर वन थी एक्चुअल में। बाकी अभी तक हुए थे लेकिन इसमें टारगेट वगैरह कुछ ज्यादा खास नहीं थे। तो ये पहली ऑफिशियल मीटिंग थी 2005 में जिसमें कि इन्होंने क्योटो प्रोटोकॉल पे मेजर फोकस किया एंड इसमें जो कमियां थी उन सब कमियों को पूरा करते हुए क्या किया इन्होंने, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को बना दिया। नेक्स्ट, ठीक है स्टूडेंट्स, आई होप इस तरह से आप लोग समझ रहे हो कॉन्सेप्ट्स को। इंपॉर्टेंट ही सिर्फ मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। सो नेक्स्ट पे अगर हम लोग जाएंगे तो वो है आपके पास 2018 से आगे आपको याद भी होने चाहिए, ये पोलैंड में हुआ था। ठीक है, 2019 में आपका स्पेन में हुआ था, 2021 में यूके में हुआ था, ये भी बहुत फेमस है, इसका नाम रखा गया था ग्लासगो, ग्लासगो समिट। ठीक है, सो ये 2021 तक की बात थी। अब यहाँ पे क्योंकि आज के पूरे सेशन में मैंने आपको होमवर्क क्वेश्चन एक भी नहीं दिया है ना, तो आप लोगों के लिए एक होमवर्क क्वेश्चन मैं अभी ये दे रही हूँ कि स्टूडेंट्स यहाँ पे 2018, 19, 20, 21 तो मैंने आपको बता दिए। अब आप लोगों को क्या करना है, दो हज़ार, 2020 में अच्छा ये नहीं हुआ था, कोरोना वायरस की वजह से ये नहीं हो पाया था। एंड उसके बाद अब होमवर्क क्वेश्चन ये है कि 2022 में, ठीक है, 2022 में जो हमारा कॉप 27 हुआ था वो कहाँ पे हुआ था, कौन सी जगह पे हुआ था? ये जो ग्लासगो वाला है ना, ये है हमारा कॉप 26, ठीक है, ये था कॉप 25, तो इस तरह से ये पीछे पीछे को जाएंगे कॉप 24। तो कॉप 27 कहाँ पर हुआ था, इसका मेन गोल क्या था ये बताइए, मुझे भी नहीं पता, आप लोग कमेंट करोगे तभी मैं, मुझे भी पता चलेगा। ठीक है, तो जरूर मेरा नॉलेज बढ़ाने के लिए ये आप मेरे को बताओगे। उसके बाद कॉप 28 अभी तक हुआ नहीं है, 2023 में कॉप 28 अभी तक हुआ नहीं है, लेकिन ये कहाँ पे होने वाला है, कौन सी कंट्री अभी डिसाइड हुई है। एंड कॉप 27 का एक और क्वेश्चन ये भी ऐड कर लो, कहाँ पर हुआ था, मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, एंड इसमें टोटल नंबर ऑफ कंट्रीज कितनी थी, क्योंकि हर बार क्या होता है कुछ नई कंट्रीज ऐड हो जाती हैं, कोई नई कंट्रीज कम हो जाती हैं, तो इसीलिए मैं कह रही हूँ कि इसमें टोटल कितनी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था ये भी आप लोग मुझे कॉमेंट करके बताओगे।
ओके, सो ये हमने आज कुछ important and most repeated most expected articles को डिस्कस किया है। अगर स्टूडेंट्स आपको इनमें से कोई भी डाउट है, एक बार हम वापस शुरू से देख लेते हैं। मैं वापस आपको बताती हूँ इंपॉर्टेंट चीजें कौन है। एक तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट में आपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को नोट कर लेना है, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स यहाँ से देख सकते हो। उसके बाद आप लोगों ने ऐड कर लेना है मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स, दोनों के बीच में कंपैरिजन जो हमने किया ये भी आपको जरूर आना चाहिए, ठीक है। फोर स्फीयर्स इंपॉर्टेंट तो नहीं है, कई बार पूछा जाता है, नॉलेज के लिए आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। लेटेस्ट पॉल्यूशन में एक चीज आपको मैं बता दूं कि लेटेस्ट पॉल्यूशन कौन सा है, लेटेस्ट कोई बीमारी चल रही है, उस बीमारी में कौन सा केमिकल इन्वॉल्व है, किस केमिकल की वजह से वो बीमारी हो रही है, ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद ये जितने भी एग्रीमेंट्स हमने किए, कन्वेंशंस हमने किए, इसमें से एक भी कन्वेंशन को आप बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। एंड इसके साथ ही मैंने जो आप लोगों को एक कॉप की लिस्ट बताई, कॉप 1 2 3 4 कहाँ हुआ, कब हुआ, खास करके उसमें जो हमारे पास पेरिस एग्रीमेंट, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ये देखो कॉप 21 पेरिस एग्रीमेंट था, ठीक है। ये जो आए हमारे पास, इनको आप लोगों ने अच्छे से पढ़ लेना है। एक और मिस हो गया था उस सीरीज में, कॉप 21 तो आ गया हमारा पेरिस एग्रीमेंट, उसके बाद है हमारे पास एनएपी। एनएपी का मतलब है national adaptation, national adaptation plans, ठीक है। तो ये है हमारा कॉप 20, ये हुआ था पेरू में, ठीक है, पेरू कंट्री में ये हुआ था। पेरू कंट्री की लीमा नाम की, लीमा नाम के स्टेट में, सिटी में ये हुआ था। तो इस तरह से जो पॉइंट्स है जो मैंने बताए उसका एक लोग एक, एक आप लोग चार्ट बना लीजिए एंड सीक्वेंस को याद जरूर रखिएगा। जितने इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स मैंने बता दिए, फिर भी आपको लगता है कि कुछ मिस हो गया है तो उसमें मैं एक सेपरेट सेशन जरूर लेकर के आऊंगी, तो आज ही आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। सो, आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much students for watching this video and I hope you like this session.